सभी भाइयों को नमस्कार, सबका स्वागत करते हैं जी आपके अपने चैनल SAHIL Dairy Farm पर। दोस्तों वीडियोज के माध्यम से आप लोगों को रोज़ाना एक से काफ़ी शानदार मुर्रा पशुधन दिखाने का जो प्रयास है जी रहता है, और आज उसी प्रयास को बढ़ाते हुए जो आज की जो हमारी कवरेज है जी मैं बताना चाहूँगा, अपने ही डेयरी फार्म से वीडियो लेके आ रहे हैं जी। सबसे पहले आप लोगों को एड्रेस है वो बताना चाहूँगा जी, गांव पटासनी, जिला लगता है जी झज्जर और हरियाणा से बिलोंग करते हैं जी। बताना चाहूँगा जी झज्जर से लगभग तेरह से चौदह किलोमीटर की दूरी पे जो कि हमारा गांव है जी पटासनी। और आज की वीडियो लेके आ रहे हैं जी, बताना चाहूँगा जी काफ़ी ज़बरदस्त जो कि फाइव स्टार या फिर सेवन स्टार आप कुछ भी जो कि कह सकते हैं जी जोटी को, क्योंकि आज की डेट में फेस से लेकर के और टेल तक एक भी जो कि माइनस पॉइंट है वो हमें आज की वीडियो में जो हम आपको जोटी दिखाएंगे उसमें आपको नहीं देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले बताना चाहूँगा जी, काफ़ी दिनों से हमारे पशुपालक भाई जी इस प्रकार का पशुधन की काफ़ी ज़्यादा जो डिमांड है वो कर रहे थे, काफ़ी ज़्यादा जो कि फ़ोन है वो आ रहे थे कि भाई अगर अच्छी क्वालिटी की जोटी आपके नज़र में हो तो आज अपने डेयरी फार्म से वीडियो लेके आ रहे हैं जी। बताना चाहूँगा जी First Timer झोटी, दांतों में चार दांत जोटी आपके समक्ष लेके आ रहे हैं जी। और बताना चाहूँगा जी बिल्कुल ताज़ा ब्याई हुई में काफ़ी अच्छा खासा जो दूध मौके पे अभी फ़िलहाल प्रेजेंट में इसमें तैयार है जी। और बात करेंगे जी फेस से लेकर के और टेल तक आज की डेट में जोटी में एक भी माइनस पॉइंट है वो आपको नहीं देखने को मिलेगा। बाकी कमेंट सेक्शन में भी आप अपनी राय है वो साथ-साथ में दे सकते हैं जी। बताना चाहूँगा जी काफ़ी अच्छी बर्ड लाइन की है जी, काफ़ी अच्छा पशुधन ही हमारा जो कि ख़रीदने का एक माध्यम मात्र रहते हैं। आप कितनी भी वीडियो निकाल के देख सकते हैं अब तक की, हर बार अच्छी क्वालिटी का पशुधन जो कि लाने की जो कि हमारी जो कि उपेक्षा जो रहती है कि पशुपालक भाइयों को अपने अगर डेयरी फार्म से पशुधन दिखाएं तो एकदम शो क्वालिटी का पशुधन जो कि दिखाएं तो हमारे पशुपालक भाई काफ़ी कम दिनों में काफ़ी अच्छा जो कि हमारे से जो कि प्यार प्रेम है वो दे रहे हैं। और पशुधन की जी काफ़ी ज़्यादा जो हमारे डेयरी फार्म की वीडियो को जो कि पसंद करते हैं तो उनका बार बार धन्यवाद हम ज़रूर करना चाहेंगे। तो आज लेके आ रहे हैं जी First Timer झोटी, दांतों में चार दांत, और बताना चाहूँगा जी सोने पे सुहागे वाली जो बात है जी साथ में फीमेल काफ है जी आपको वो देखने को मिलेगी जी। बिल्कुल ताज़ा ब्याई हुई है जी, मौके पे जो कि चौदह किलो जो दूध है आज फ़िलहाल मौके पे इसमें तैयार है जी। और चौदह किलो जो दूध में मौके पे जो कि दो किलो की अगाड़ी कोई भी पशुपालक भाई आकर के निकाल के देख सकता है। धार चुवाई की काफ़ी ज़बरदस्त है जी। और बात करेंगे जी फेस वैल्यू आप देख सकते हैं काफ़ी ज़बरदस्त और नीचे से जो इसकी थनों की जो क्वालिटी है, काफ़ी मजबूत थन पासे का जो पशुधन देख सकते हैं, पीठ पुट्ठा काफ़ी ज़बरदस्त। और टैल की अगर हम बात करें, काफ़ी पशुपालक भाई समझेंगे कि टैल कटी हुई है, नहीं जी, इसकी माँ की भी बिल्कुल ऐसी ही टैल है और इसकी भी जो इसके नीचे जो साथ में फीमेल काफ है उसकी भी जो कि टैल बिल्कुल इतनी की इतनी है, क्योंकि इसके जो बल्ड में ही जो बिल्कुल वैसा का वैसा जैसे इसकी माँ थी जी बिल्कुल वैसी। और बताना चाहूँगा जी इसकी माँ भी काफ़ी अच्छे खासे जो कि दूध की जी 20-21 किलो जो दूध है इसकी माँ का, जो कि हमने देखा हुआ है। और हमारा प्रयास रहता है कि पशुधन, देखिए जी व्यापार लाइन में काफ़ी ज़्यादा पशुधन आते जाते रहते हैं, लेकिन हमारा प्रयास रहता है कि खुरने का ही पशुधन परचेज करके लेके आएँ, क्योंकि अगर खुरने के ऊपर अगर हम चलते हैं तो अगर के आगे जा कर के जो हमारे पशुपालक भाइयों के घर पे जाके जब रिजल्ट देते हैं पशुधन, तो हमारे जो ग्राहक हैं जी काफ़ी खुश होते हैं। तो पशुधन आप बाकी देख सकते हैं, करेक्टर्स वाइज काफ़ी अच्छी, खाने में बिल्कुल एचएफ गाय की तरह सुपर फास्ट। अडर की अगर हम बात करें जी बिल्कुल एचएफ गाय की तरह जो कि लेवा है वो आप देख सकते हैं। बाकी नीचे से जो इसका फोर अडर है वो आप देख सकते हैं जी, नसें आप अडर में देख पा रहे हैं काफ़ी साफ़ सुथरे जो कि थन पासे की आप देख सकते हैं, दार चुवाई की काफ़ी अच्छी, काफ़ी साफ़ सुथरा पशुधन। नीचे से जो नसें हैं जो कहीं ना कहीं एक साफ साफ दुधारू पशुधन को प्रमाणित है वो करती है जी। और रूटीन से देखिए जी पशुधन का सेल परचेज का काम है, पशुधन आते जाते रहते हैं, लेकिन अब तक की मेरे डेयरी फार्म की सबसे बेस्ट जो कि जोटी है मैं ज़रूर कहना चाहूँगा जी। काफ़ी ज़्यादा पशुधन, काफ़ी ज़्यादा First Timer जोटियाँ बेची है, लेकिन इस प्रकार का पशुधन जी काफ़ी कम देखने को मिलता है। पेट पुट्ठा की अगर हम बात करें जी काफ़ी ज़बरदस्त पीठ पुट्ठे की है और मौके पे चौदह किलो जो दूध है जी फ़िलहाल मौके पे निकाल रही है जी। और सर्दी का टाइम है जी, और इस सर्दी के टाइम में भी पशुधन काफ़ी अच्छे खासे दूध पे चल रही है जी। First Timer जोटे में जी चौदह किलो दूध मैं तो जी बहुत ही ज़्यादा मानता हूँ, बारह भी बहुत ज़्यादा हो जाता है, लेकिन जैसे जैसे जिस प्रकार का अडर है और जिस प्रकार की जो कि इसके पोजीशन है, क्वालिटी है जी, और दूध निकलने के बाद जो जड़ाव है जी वो भी पशुधन का काफ़ी अच्छा है। और पशुधन ये फ़िलहाल हमारे पास बिक्री के लिए उपलब्ध है जी। कोई भी पशुपालक भाई किसी भी टाइम आके विजिट है वो कर सकता है, अपने पशुधन को देख के ले जा सकता है जी। तो रेट है जी मौके पे करना चाहेंगे जी। कोई भी पशुपालक भाई हमारे से किसी भी प्रकार की डिटेल्स लेना चाहते हैं तो रेगुलर रूटीन से हमारा जो कि स्क्रीन पे नंबर आप इन पे कांटेक्ट कर सकते हैं जी। फिर मिलेंगे किसी किसान के घर या फिर व्यापारी वर्ग के भाई के पास, तब तक सभी भाइयों को नमस्कार।